हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है best in market के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल best in market को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहीं अगर आप trading करना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे चैनल वायरल हिंदी टीवी को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं डीमार्ट के ऊपर, जिसका नाम आप एवेन्यू सुपर मार्ट से भी जानते होंगे। अभी के समय ये स्टॉक आपको फोर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज के पास कहीं ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा होगा। लेकिन आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि क्यों आपको डीमार्ट अपने पोर्टफोलियो में रखना जरूरी है और इस स्टॉक में क्या बेस्ट बाइंग लेवल निकल के आ रहा है with proper target and stop loss. तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा जिससे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाए। लेकिन अगर आपका फिर भी कोई डाउट बच जाता है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो। अब दोस्तों, आप जैसे कि देख सकते हो मैंने आपके लिए डीमार्ट का चार्ट ऑलरेडी प्रिपेयर करके रखा है। अगर हम यहाँ पर ध्यान दें तो मैंने वीकली चार्ट बना रखा है, यहाँ पर कई सारे इंपॉर्टेंट लेवल लिख रखे हैं। लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा कि डीमार्ट में या कोई भी स्टॉक में अभी नई पोजीशन बनाने से पहले आपको ग्लोबल मार्केट पे भी नजर डाल लेना चाहिए। अगर मैं ग्लोबल मार्केट की बात करूँ तो डाउ जोन्स में आप देख सकते हो आपको ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। तो इस तरह का गिरावट आपको डाउ जोन्स की वजह से मंडे के दिन इंडियन मार्केट में भी देखने को मिल सकती है। कंटिन्यूअसली ये प्रेशर क्रिएट हो रहा है और ये ग्लोबल प्रेशर क्रिएट हो रहा है रशिया और यूक्रेन की फाइट की वजह से। तो इसका इंपैक्ट इंडियन मार्केट पे भी इनडायरेक्टली पड़ेगा ही। तो कोई भी नई पोजीशन बनाने से पहले आप थोड़ा अलर्ट होकर के पोजीशन बनाइएगा। तो चलिए दोस्तों, ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए डीमार्ट के चार्ट के ऊपर मैं ले चलता हूं आपको। अब अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर मैंने टाइम को बचाने के लिए ऑलरेडी चार्ट को पहले से ड्रॉ कर रखा है, लेकिन मैं आपको फिर भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। हम लोग यहाँ पर जो चार्ट की एनालिसिस करने वाले हैं वो तब से करने वाले हैं जब से डीमार्ट स्टॉक मार्केट में लिस्ट हुआ है। अब जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो डीमार्ट का चार्ट खोला है वो वीकली चार्ट है, तो स्टॉक का जो लिस्टिंग था वो ऑलमोस्ट 17 मार्च 2018 को हुआ था और उसके बाद से आप इस स्टॉक में देख सकते हो कंटिन्यूअसली एक अप ट्रेंड रैली आपको देखने को मिली और फिर यहाँ पर इस जगह पर आप देख सकते हो स्टॉक ने पॉज लिया और फिर आपको एक करेक्शन दिखाया। लेकिन ये करेक्शन दोस्तों आप देख सकते हो कंटिन्यूअसली एक कंसोलिडेशन फेज में चला गया। अब यहाँ पर एक चीज इंपॉर्टेंट है, आपने दोस्तों ट्रॉली देखी होगी, जब भी आप सुपर मार्ट जाते होगे या मार्केट जाते होगे तो आप लोग एक ट्रॉली देखते होगे और ये जब ट्रॉली में आपका सामान भर जाता है तब आप दूसरी ट्रॉली की जरूरत पड़ती है। वैसा ही कुछ पैटर्न आपको दोस्तों डीमार्ट में भी देखने को मिलेगा, अभी मैं उसको भी एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन पहले जो ब्लैक लाइन है आप इसको समझ लो। अब देख सकते हो यहाँ पर स्टॉक कंसोलिडेशन फेज में चला गया, फिर यहाँ पर आपको एक रैली देखने को मिली, फिर यहाँ पर आपने देखा कि स्टॉक ने रेजिस्टेंस लिया, देन फिर से करेक्शन एंड फिर कंसोलिडेशन। फिर यहाँ पर आप देखो स्टॉक ने एक रैली दिखाई, रैली दिखाने के बाद इस जगह पर रेजिस्टेंस लिया, देन करेक्शन, कंसोलिडेशन एंड फिर वापस से एक रैली। ये रैली कुछ ज़्यादा ही तेज हो गई तो इस वजह से इसमें जो करेक्शन आपने देखने को मिला वो काफ़ी शानदार करेक्शन था। और ये दोस्तों यहाँ पर जो करेक्शन आपने देखा है ये ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट का करेक्शन आपने देखा है। तो ये तो हो गई दोस्तों प्राइस मोमेंटम की बात कि हमारा स्टॉक किस तरह से मूव कर रहा है। लेकिन अभी याद होगा आपको मैंने कहा था बास्केट वाली बात, मतलब जो ट्रॉली वाली बात थी। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये स्टॉक एक ट्रॉली बनाते हुए पैटर्न फॉर्म कर रहा है। हर जगह आप देखो यहाँ पर आपको एक ट्रॉली नजर आ रही है, यहाँ पर आपको एक बड़ा सा ट्रॉली नजर आ रही है। अब दोस्तों ट्रॉली मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए वर्ड यूज कर रहा हूँ। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये जो हमारा रेजिस्टेंस था, जहां से स्टॉक ने रेजिस्टेंस लिया, इस जगह से स्टॉक रेजिस्टेंस लेता है और कंटिन्यूअसली एक कंसोलिडेशन जोन में चला जाता है। और जब इस कंसोलिडेशन को, ये जो ऑरेंज वाली लाइन है, इस कंसोलिडेशन लेवल को ब्रेक करता है, फिर से आप इस स्टॉक में एक फास्ट मोमेंटम देखते हो और फिर एक नए लेवल पे स्टॉक रेजिस्टेंस लेता है। अब यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो आपका रेजिस्टेंस वाला लेवल है उसको मैंने यहाँ पर ऑरेंज लाइन से मार्क कर रखा है। आप यहाँ पर अगर ध्यान से देखो कि स्टॉक ने फर्स्ट टाइम रेजिस्टेंस लिया, सेकेंड टाइम यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, थर्ड टाइम इसने डायरेक्टली रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, ऊपर आया और इसी जगह पर रेजिस्टेंस की जगह पर सपोर्ट लेकर के वापस से आपको एक अपवर्ड रैली दिखा दी। फिर इस स्टॉक ने ऊपर जाकर एक नया रेजिस्टेंस जोन बनाया, वापस से उसी रेजिस्टेंस मतलब अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस पे इस स्टॉक ने सपोर्ट लिया। सपोर्ट लेने के बाद फिर से वापस उसी रेजिस्टेंस को हिट करके नीचे आया, फिर कंसोलिडेट किया। कंसोलिडेशन के बाद तब इसने अपने रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक किया। यहाँ पर आप देखोगे इस जगह पर रेजिस्टेंस जोन आपका ब्रेक हुआ और फिर नॉन स्टॉप रैली आपने देखने को पाई और इस स्टॉक ने फिर से एक नया रेजिस्टेंस बना लिया इस जगह पर। ये जो ब्लू कलर का सर्किल देख रहे हो यहाँ पर और ये जो ऑरेंज कलर की लाइन है, ये एक तरह से रेजिस्टेंस लाइन है। यहाँ पर एक बार रेजिस्टेंस लिया, फिर नीचे गया, एग्जैक्टली जहां पर प्रीवियस रेजिस्टेंस था वहां पर सपोर्ट लिया, फिर यहाँ से सपोर्ट लेकर के स्विंग दिया और ये रेजिस्टेंस आपने फिर से यहीं पर देखा जो प्रीवियस मतलब हमारा रेजिस्टेंस था। फिर वहां से स्टॉक करेक्ट होना चालू हुआ, फिर वापस जाकर नीचे आकर उसी जगह पर सपोर्ट लिया जहां पर प्रीवियस रेजिस्टेंस था, ये वाला ऑरेंज वाली लाइन ध्यान दे रहे होगे आप। और फिर इसके बाद इसमें एक अपवर्ड मोमेंटम चालू हुआ और जैसे ही इसने अपने ऊपर वाले रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, फिर आप देख रहे हो इसमें नॉन स्टॉप रैली आपको देखने को मिली। तो यहाँ पर आपको देखकर ये क्लियरली समझ में आ गया होगा कि स्टॉक पहले रेजिस्टेंस बनाता है, फिर वहां से नीचे करेक्ट होता है, फिर वापस अपने रेजिस्टेंस पे जाकर एक बार हिट करता है, फिर वापस वहां से आकर नीचे करेक्ट होता है। एग्जैक्टली जो सपोर्ट बना रहा है वो स्टॉक बहुत क्लियर सपोर्ट बनाते हुए चल रहा है और फिर जब अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके स्टॉक ऊपर निकलता है तब आप इसमें एक फास्ट मोमेंटम देख सकते हो। ये जितनी भी ऑरेंज लाइन आप देख रहे हो दोस्तों, ये एक तरह से रेजिस्टेंस है और इन्हीं रेजिस्टेंस को एक टाइम के बाद स्टॉक रेजिस्टेंस से कन्वर्ट करके सपोर्ट बना लेता है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर स्टॉक ने रेजिस्टेंस लिया, ऑरेंज वाली लाइन, यहाँ पर रेजिस्टेंस जैसे ही ब्रेक हुआ ऊपर जाकर के नया रेजिस्टेंस फॉर्म किया और यहाँ पर आके इस रेजिस्टेंस को चेंज करके सपोर्ट में कन्वर्ट कर दिया। फिर से देखो यहाँ पर सपोर्ट में कन्वर्ट किया और ऊपर चला गया। ऊपर जाकर के जैसे ही नया रेजिस्टेंस बनाया, ये पुराने वाले रेजिस्टेंस को मतलब ऑरेंज वाली लाइन को एक सपोर्ट में यहाँ पर कन्वर्ट कर लिया। दोस्तों किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले आपको उसके चार्ट के पैटर्न को समझना ज़्यादा ज़रूरी होता है, इसलिए इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले चार्ट डिस्कस कर रहा हूँ जिससे आपको प्राइस पैटर्न समझ में आए कि किस जगह पर आपको बाइंग करना है और क्या आपके बेस्ट बाइंग लेवल हो सकते हैं। अब खैर इतनी सारी चीज़ें तो आपको मैंने बता दी, लेवल्स यहाँ पर क्लियरली मेंशन है, हमें इन लेवल्स की भी ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ जिससे हम लोग अभी के समय में मार्केट में क्या चल रहा है, इसके स्टॉक प्राइस में क्या चल रहा है वो डिस्कस कर पाएँ। अब दोस्तों जैसे कि आप देख रहे होगे कि जो करंट मार्केट प्राइस स्टॉक का चल रहा है वो ऑलरेडी फोर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज़ के पास में चल रहा है और इसी तरह का ग्लोबल मार्केट अगर आपको प्रेशर दिखाता है तो ये स्टॉक इससे भी नीचे जा सकता है। लेकिन अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात ये आती है कि जिन्होंने इसमें ओल्ड पोजीशन बनाई है, याद रखिएगा जिन्होंने ओल्ड पोजीशन बनाई है उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है जो ये रेड वाली लाइन है, ये रेड वाली लाइन दोस्तों एक तरह से उनके स्टॉप लॉस होंगे, क्योंकि जिन्होंने, मान लेता हूँ अगर आपने ऊपर कहीं पोजीशन बना ली है और आप इसमें अटक गए हो तो आपके लिए ये जो रेड लाइन है ये स्टॉप लॉस का काम करेगी। और ये स्टॉप लॉस का लेवल जो दोस्तों निकल के आ रहा है, मैं यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ, ये आ रहा है three thousand eight hundred eighty eight rupees का। तो एग्जैक्टली अगर आपको ये स्टॉक 3888 रुपीज़ के नीचे निकलता हुआ दिखाई दे, तब आप इस स्टॉक से एग्जिट कर सकते हो। मतलब आपके जो प्रॉफिट है, अगर आपने नीचे से बाई करके रखा है तो आप अपने प्रॉफिट को बुक कर सकते हो, और अगर आपने ऊपर कहीं बाई करके रखा है तो आपको 3888 रुपीज़ पे एग्जिट कर देना है इस स्टॉक से। अब आपके दिमाग में यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठना जरूरी है कि ये जो 3888 रुपीज़ का लेवल है ये आखिर आया कैसे। तो फिबोनाची की हेल्प से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि ये जो 3888 का लेवल है ये कैसे आया। तो ध्यान से देखिएगा। अब अगर मैं फिबोनाची का यूज़ करता हूं और आपको दिखाने की कोशिश करता हूं कि हमारे स्टॉक में जो मोमेंटम हो रहा है अगर उसको आप ट्रैक करते हो, तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो जो लेवल निकल के आ रहा है 61% रिट्रेसमेंट वाला, जिसे हम लोग हेल्दी रिट्रेसमेंट कंसीडर करते हैं, वो ऑलमोस्ट 3888 रुपीज़ के पास का आ रहा है। और दोस्तों हम लोग 61% को ट्रेंड रिवर्सल साइन की तरह भी कंसीडर करते हैं, इसलिए अगर ये स्टॉक आपको 3888 रुपीज़ के नीचे निकलता है तब आपको इसमें एक शार्प करेक्शन देखने को मिल सकता है। और ये करेक्शन कहाँ तक होगा वो भी मैं आपको बता दूं। अगर मैं फिबोनाची डिलीट कर देता हूं और आपके सामने वापस अपने पुराने लेवल्स को ले आता हूं तो आप यहां पर ध्यान से देखो कि मैंने ऑलरेडी सपोर्ट बना रखे रखा है। इस स्टॉक का मोमेंटम आप समझ गए होंगे कि जैसे ये स्टॉक एक नया रेजिस्टेंस बनाता है और उस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो ये स्टॉक वापस ऊपर एक नया रेजिस्टेंस बनाने के बाद फिर से वापस से अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस पे एक सपोर्ट लेने के लिए आता है। तो यहाँ पर आप बहुत क्लियरली देख सकते हो जो ऑरेंज वाली लाइन है, हो सकता है कि स्टॉक अपने प्रीवियस पैटर्न को फॉलो करने के लिए यहाँ पर एक सपोर्ट लेने के लिए आए और इस सपोर्ट से वापस आपको एक पुल बैक दिखाना स्टार्ट करे। तो अब हमारे लिए जो लेवल इंपॉर्टेंट निकल के आता है वो आता है 3400 रुपीज़ से लेकर के 3350 रुपीज़ का। तो अगर ये स्टॉक आपको 3400 रुपीज़ पे या 3350 रुपीज़ पे जाते हुए देखने को मिलता है तो ये जो लेवल होगा हमारा, ये हमारा बेस्ट बाइंग लेवल होगा। और ये चीज़ याद रखिएगा, जो नए इन्वेस्टर्स है उनके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और क्यों इंपॉर्टेंट है अभी इसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा, आपको बताऊंगा आगे इस वीडियो में कि क्यों आपके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक होना ज़रूरी है। अब यहाँ पे आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि अगर ये इस रेड लाइन को ब्रेक करता है तो ये हो सकता है कि सपोर्ट लेने के लिए हमारे 3400 और 3350 रुपीज़ के टारगेट तक नीचे आ सकता है। और यहाँ पर जब आप बाई करोगे तो आपके लिए कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है जिन्हें आपको बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। दोस्तों अगर आपने इस पोजीशन पर बाई किया है तो आपके लिए जो स्टॉप लॉस निकल के आना चाहिए वो आना चाहिए 2550 रुपीज़ का या 2500 का। तो अब यहाँ पर आप एक चीज़ और नोटिस कर लो कि अगर आपने इस पोजीशन पर बाइंग बनाई है तो जो आपके स्टॉप लॉसेस निकल के आ रहे हैं वो निकल के आ रहे हैं ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ के पास में। तो ये तो दोस्तों ऐसा केस हो गया कि अगर मार्केट यहाँ सिर्फ और फॉल दिखाता है तब आपको क्या करना है, लेकिन इन केस स्टॉक मार्केट है नीचे ना जा करके ऊपर जाने लगता है तब आपको क्या करना है। तब दोस्तों एक चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि हम लोग जो अभी एनालिसिस कर रहे हैं वो वीकली एनालिसिस कर रहे हैं, तो हम लोग का व्यू इस स्टॉक में ऑलरेडी लॉन्ग टर्म का होने वाला है। तब आप एक चीज़ यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि जो अभी इसका करंट मार्केट प्राइस चल रहा है जो कि ऑलमोस्ट फोर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज़ के पास में है, अगर ये स्टॉक कुछ दिनों तक यहीं पर कंसोलिडेट करता है तब आप बस वेट कीजिएगा, क्योंकि ऑलरेडी हमने इस स्टॉक के प्राइस एक्शन में एक चीज़ चेक किया है कि ये स्टॉक बास्केट पैटर्न को फॉर्म करता है और अगर इस स्टॉक को ऊपर जाना है और फास्ट मोमेंटम दिखाने की कोशिश करनी है तो ये स्टॉक के पास एक लेवल आ रहा है और वो लेवल इस जगह पर कहीं आ रहा है। ये स्टॉक अगर आपको फिफ्टी वन हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर जाते हुए देखने को मिलता है, इन केस ये नीचे ना जा करके यहीं से रिवर्सल मारता है, तब आप फिफ्टी वन हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर एक बाइंग पोजीशन इनिशिएट कर सकते हो। लेकिन वहाँ याद रखिएगा कि ये जो लेवल्स हैं ये आपकी कॉपी में बहुत सीरियसली नोट होने चाहिए, जिसमें फोर्टी टू हंड्रेड का सबसे पहला लेवल है। अब ये याद रखना कि आपने मान लो फिफ्टी वन हंड्रेड पे पोजीशन तो बना ली, सपोज मार्केट ऊपर जा रहा था, तो आप स्टॉप लॉस अपने इस लेवल पे लगा के रख सकते हो। ये लेवल क्या है, फोर्टी टू हंड्रेड का और फोर्टी वन फिफ्टी का। लेकिन दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा, जो लोग ओल्ड इन्वेस्टर्स हैं इस स्टॉक में उनके लिए स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस three thousand eight hundred eighty eight rupees का होने वाला है और अगर इस स्टॉप लॉस को हमारा स्टॉक हिट करता है तब आप इसमें फिर से नीचे आने पर एक नई बाइंग पोजीशन इनिशिएट कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ तक तो आपको ये पता चल गया कि इस स्टॉक में आपको बाइंग कहाँ पर करनी है, स्टॉप लॉस कहाँ पर लगाना है, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हमारे टारगेट्स क्या होने चाहिए। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि ये stock already large cap company है और डीमार्ट का दोस्तों बिजनेस जो है वो रिटेल बिजनेस है, सुपर मार्ट का बिजनेस है और सुपर मार्ट एक तरह से हब होता है हर अलग अलग सेगमेंट की चीजों का। और आपको एक चीज देखकर हैरानी होगी कि जो कंपनी के रिजल्ट्स आए हैं वो भी काफ़ी शानदार आए हैं, लेकिन फिर भी मार्केट के जो एक्सपेक्टेशन थे इस स्टॉक से वो काफ़ी ज़्यादा हाई थे, जिस वजह से इस स्टॉक में ऑलमोस्ट अभी के समय आपको थर्टी परसेंट का करेक्शन देखने को मिल रहा होगा। इसीलिए एक बार मैं फटाफट से आपके सामने शॉर्ट में रिजल्ट्स को भी डिस्कस कर लेता हूँ। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखो तो मैंने इस क्वार्टर के कंपनी के रिजल्ट खोल रखे हैं, जिसमें डायरेक्टली अगर हम सेवेंथ पॉइंट को कंसीडर करें जहां पर total income for the period mention है, आप देख सकते हो इस क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट है फाइव हंड्रेड फिफ्टी का। वहीं अगर पिछले क्वार्टर की बात करें तो पिछले क्वार्टर में ये केवल और केवल फोर हंड्रेड फिफ्टीन का था। वहीं अगर पिछले ईयर की बात करें तो ये प्रॉफिट केवल और केवल फोर हंड्रेड फोर्टी सिक्स का था। तो अगर आप देखो क्वार्टरली बेसिस पे भी और ईयरली बेसिस पे भी कंपनी में एक अच्छा खासा प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिला है। अब दोस्तों हम लोग के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ये निकल के आती है कि इस स्टॉक में हम लोग टारगेट क्या एक्सपेक्ट करके चलेंगे। टारगेट एक्सपेक्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपके साथ बजाज फाइनेंस का एक चार्ट शेयर करना चाहता हूँ और एक छोटी सी चीज़ आपको यहाँ पर भी सिखाना चाहता हूँ। अगर आप मार्केट क्रैश से पहले बजाज फाइनेंस के प्राइस को देखोगे तो ये भी प्राइस आपको ऑलमोस्ट फोर्टी टू, फोर्टी के पास में देखने को मिल रहा था एंड then sudden crash हुआ जब मार्केट, तो ये स्टॉक का जो प्राइस था ये ऑलमोस्ट दो हज़ार रुपए मतलब अठारह सौ उन्नीस सौ रुपए तक भी चला गया। लेकिन उसके बाद कंपनी के फंडामेंटल्स और रिजल्ट्स इतने ज्यादा शानदार थे कि इस स्टॉक में नॉन स्टॉप रैली आपको देखने को मिली और अभी के समय में इस स्टॉक का करंट मार्केट प्राइस आप देख सकते हो ऑलमोस्ट सेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीज के पास में चल रहा है। अब ये चीज मैंने आपको इसलिए बताई है क्योंकि अब मैं आपके सामने जो टारगेट शेयर करने वाला हूं वो सुनकर आपको हैरानी होगी और आपको इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए क्यों होल्ड करना चाहिए वो भी आपको यहाँ पर समझ में आएगा। अभी के समय में इस स्टॉक का जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है वो चल रहा है फोर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज के आसपास। लेकिन वहीं अगर मैं स्टॉक के शॉर्ट टर्म टारगेट की बात करूं, शॉर्ट टर्म टारगेट दोस्तों फिर से बता दूं केवल और केवल वन ईयर का होता है। तो वन ईयर की बात करूं तो मतलब 2022 के एंड तक, तो ऑलमोस्ट 2023 तक मैं मान लेता हूं। 2023 तक दोस्तों इस स्टॉक में जो मैं एक्सपेक्टेशन मान के चल रहा हूं कि ये स्टॉक आपको सेवन थाउजेंड रुपीज तक जाते हुए देखने को मिल सकता है। अब इसमें एक कंडीशन ऐसी आती है जिसे आपको अच्छे से समझ लेना चाहिए और वो है मार्केट क्रैश। अगर इन केस कोई मार्केट क्रैश नहीं होता है या ऐसी कोई अनप्रिडिक्टेबल सिचुएशन नहीं आती है, तब एक साल के अंदर ये स्टॉक आपको सेवन थाउजेंड रुपीज को भी टच होते हुए देखने को मिल सकता है, क्योंकि आप देख सकते हो कि काफी फास्ट मोमेंटम इस स्टॉक में आपको देखने को मिलता है और अभी के समय में ये स्टॉक यहाँ पर एक कंसोलिडेशन फेज में जा चुका है। और वहीं दोस्तों इसके हाई की बात करें तो ये जो हाई था, प्रीवियस हाई था, ये करीब करीब फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज का था। तो ऑलमोस्ट एक साल के अंदर अपने हाई को ब्रेक करने के बाद ये स्टॉक 2000 पॉइंट्स की रैली आराम से दिखा सकता है। तो यहाँ पर ये जो टारगेट है दोस्तों ये केवल और केवल वन ईयर का टारगेट है। वहीं दोस्तों जो लोग इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं उनके लिए भी काफी शानदार सी चीज है। तो ये याद रखिएगा कि अगर आप इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हो तो जो टारगेट आपके एक्सपेक्ट कर सकते हो, मतलब फाइव ईयर्स की मैं बात कर रहा हूँ, फाइव ईयर्स के अंदर दोस्तों ये स्टॉक आपको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज तक भी जाता हुआ देखने को मिल सकता है। आप खुद सोचो कि केवल और केवल चार हजार रुपए का मिलने वाला स्टॉक अगर आप पांच साल के लिए होल्ड कर लेते हो तो इतने शानदार रिटर्न्स इसमें भी बन सकते हैं। और इसी तरह का प्राइस ग्रोथ आपने बजाज फिनसर्व में भी देखा होगा। इवन अगर मैं बजाज फाइनेंस की बात करूँ तो उसमें भी आप इसी तरह के फास्ट ग्रोथ देख रहे हो। इन सब चीजों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो दोस्तों होती है वो होती है कंपनी के फंडामेंटल्स। अगर कंपनी के फंडामेंटल्स काफी ज्यादा स्ट्रांग है तब ऐसी कंपनी अगर आपको एक अच्छे खासे डिस्काउंटेड प्राइस पे मिले, जैसे कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा, तब आपको इसमें एक बाइंग पोजीशन जरूर इनिशिएट करनी चाहिए। और मैं तो कहूंगा जो छोटे इन्वेस्टर्स हैं या जो नए इन्वेस्टर्स हैं वो केवल और केवल एक स्टॉक ही डीमार्ट का अपने प्रोफाइल में जरूर ऐड करके रखें। लेकिन ऐड करने के लिए जो लेवल्स आपको बताए हैं उन लेवल्स को बहुत ध्यान से याद रखिएगा। I hope आज की वीडियो में बताए गए buying level, target, stop loss आपको बहुत क्लियरली समझ में आए होंगे। लेकिन अगर आपका अभी भी कोई डाउट है डीमार्ट से रिलेटेड तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो। वहीं दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी है ये भी आप मुझे कमेंट में अगर बताओगे तो मुझे काफी अच्छा लगता है। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।